तो गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जैसे आप अगर यूटूब पे वीडियो डालते हो अपलोड करते हो तो वहाँ पर थामनिल बनाना बहुत जरूरी होता है जिसके लिए आप अगर थामनिल बनाते हो तो कोई भी आपका इमेज या फिर कोई भी उसका अगर background को remove करना होता है तो उसके लिए आप या तो फिर mobile के application में जो एक remove बीजि के नाम से होता है उस पर आप जा करके उस image का या photo का background को remove करते हो या तो फिर google पर search करते हैं background को remove करने के लिए कई सारे ऐसे website आते हैं जिसके उपर आप अपने photos को upload करके और वहाँसे background लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने बाला हूं कि अगर आपके पास Windows 11 है तो Windows 11 में मात्र एक क्लिक में मात्र एक क्लिक में आप अपने फोटोज के background को remove कर सकते हो किसी भी third party apps की जरूरत नहीं है सिर्फ और सिर्फ आप एक क्लिक में अपने laptop में ही आप background को remove कर सकते हो तो चलिए मैं आपको बताने बाला हूं कि आप भी अगर अपने फोटोज को किसी भी image को अगर background को remove करना है तो उसका हूं कैसे remove करेंगे तो नमस्कार दोस्तों मैं हूं Ranjan और आप देख रहो हमारा YouTube चनल आरकेस टेक इंफो तो चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखा दो desktop को उपर एक photo है इस image को पहले मैं open कर लेता हूं इस photo के अंदर में जो भी यहाँ पर background दिखाई दे रहे हैं इस background को remove करना है remove करने के बाद पर आप इसके बाद जो भी चीज़े लगाना चाहे तो इस background के अंदर में आप अपने recording लगा सकते हो लेकिन यहाँ पर इस video में सिर्फ और सिर्फ में आपको बताने वाला हूं कि photo के background को कैसे remove करें तो चलिए सबसे पहले जिस photo को भी background को remove करना है उस photo पर आ करके right click करना होगा and then आपको यहाँ पर open with पर click करना होगा यानि cursor को लाएंगे और यहाँ पर right hand side में देखेंगे तो एक यहाँ पर paint का option आ रहा है इस वाले इसको paint में open करना है click करने एक बात पर यहाँ paint में आ चुका है यहाँ से photo को zoom in या zoom out करना है तो अपने recording zoom in, zoom out को कर सकते हो इस photo को अब जैसे इसको हमने 50 पे इसको set कर लिया है अब यहाँ से इस photo को remove करने के लिए background जब इसमें remove करना है तो उसके लिए यहाँ पर कई सारो options दियो है लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो image के अंदर में यहाँ पर एक option है इस पर cursor लाने के बात पर यहाँ पर लिखा हुआ रहा है remove background इसको उपर आप click करेंगे क्लिक करते ही यहाँ पर जो भी photo है उसका background यहाँ पर remove हो जाएगा यहाँ से इस परकार से background को हमने remove कर दिया अब इस photo को save करने के लिए यहाँ पर आपको file पर click करना होगा and then यहाँ save यानि कि save ओले option पर click करने के बात पर जिस photo को मैंने open किया था यानि कि यहाँ से हमने desktop को पर जो यहाँ photo रखा हुआ है इसको open किया था तो same ec को replace करके और वहाँ पर save हो जागा लेकिन इस photo को तो इसके लिए file पर click करेंगे और यहाँ पर save as पर लाएंगे cursor को और जिस format में आपको save करना है जहाँ बी सारी यहाँ पर format दी हुए जिसमें आपको यहाँ पर सेफ करना उसपर click करेंगे तो चलिए यहाँ पर मुझे PNG format पे save करना है तो PNG picture पे click करेंगे click करने के बाद पे जहां भी आपको जिस location में जिस path में आपको save करना है वहाँ click करेंगे और यहाँ पे photos का जो भी आपको नाम देना है वहाँ पे आप इसको नाम दे देंगे और इसके बाद save वाले option पे click करना होगा save पे click करते ही अब यहाँ से paint को close करेंगे अब यहाँ आप देखोगे एक दूसरा photo यहाँ पे PNG में त्यार हो गया यानि कि इस photo को जब हमने open किया तो इसका background remove हो गया और पहले वाले आप photo देख सकते हो यहाँ पे यह जो पहले वाला photo है इसके अंदर background है और दूसरा photo अब मैं यहाँ पे आपको open करके दिखा रहा हूँ यहाँ पे दूसरा photo है तो दोनों photo में आप देख सकते हो एक photo में यहाँ पे background दिखाई दे रहा है और दूसरे में background remove हो चुका है तो इस परकार से आप भी आप अपने laptop को माध्यम से सिर्फ और सिर्फ एक क्लिक में किसी भी photo के background को remove कर सकते हो तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करते हो और चैनल पर पहली बार आतो चैनल को सब्सक्राइब करते हो और जितना हो से कि अपने दोस्तों को ओने माठर्म